और चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं और इस वक्त की बड़ी और दुखद खबर आपको बताते हैं। गजेंद्र सिंह शक्तावत का निधन हो गया है। मुख्यमंत्री गहलोत ने शोक जताया है और निधन के कारण आज कैबिनेट की बैठक स्थगित कर दी है। सुबह ग्यारह बजे ये बैठक प्रस्तावित थी। दिशा की बैठक हुई स्थगित। लंबे समय से बीमार थे शक्तावत। पिछले पंद्रह दिन से सी एम गहलोत ले रहे थे स्वास्थ्य की जानकारी। तो आपको बता दें गजेंद्र सिंह शक्तावत नहीं रहे हैं और इसी कारण मुख्यमंत्री ashok gehlot ने दुख प्रकट किया है और साथ ही साथ पिछले पंद्रह दिन से सी एम गहलोत उनके स्वास्थ्य की जानकारी ले रहे थे क्योंकि लंबे समय से वो बीमार थे। इसके बाद आज गजेंद्र सिंह शक्तावत का निधन हो गया और इस पर मुख्यमंत्री ashok gehlot ने शोक जताया है, दुख जताया है और इसी कारण कैबिनेट की जो बैठक है उसे स्थगित कर दिया गया है। हालांकि आपको बता दें आज ये बैठक होनी थी लेकिन अब इस बैठक को स्थगित कर दिया है। सुबह ग्यारह बजे ये बैठक प्रस्तावित थी तो दिशा के लिए दिशा की ये बैठक होनी थी जिसे अब स्थगित कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं हम ये बड़ी खबर और दुखद खबर जब गजेंद्र सिंह शक्तावत का निधन हो गया। और हमारे सहयोगी नरेश शर्मा हमारे साथ जुड़ गए हैं। नरेश, तो ये आज सुबह की एक दुखद खबर और मुख्यमंत्री ashok gehlot ने भी इस पर दुख व्यक्त किया है।
बिल्कुल, देखिए काफी दुखद खबर है, न केवल प्रदेश की राजनीति को लेके बल्कि खासकर congress को लेके कि आज उनके एक और विधायक का निधन हो गया है। वल्लभनगर से विधायक आते थे गजेंद्र सिंह शक्तावत, जो कि कद्दावर नेता गुलाब सिंह शक्तावत जो छह बार विधायक रहे हैं, उनके बेटे थे और ये खुद भी दूसरी बार विधायक थे। वल्लभनगर से विधायक आते हैं, उनका आज निधन हो गया है। लंबे समय से बीमार थे और पिछले पंद्रह दिन से तो काफी सीरियस थे और मुख्यमंत्री ashok gehlot भी लगातार जो है वो इनको स्वास्थ्य को लेकर जानकारी ले रहे थे, डॉक्टरों से संपर्क में थे, लेकिन अब उनका निधन हो गया। मुख्यमंत्री ashok gehlot ने शोक जताया है और उनके शक्तावत के निधन के कारण से आज जो शाम को कैबिनेट की बैठक जो प्रस्तावित थी, जो शाम पांच बजे मुख्यमंत्री आवास पे होनी थी, वह बैठक अब नहीं होगी। और साथ में जैसा आपने बताया कि ग्यारह बजे दिशा की बैठक प्रस्तावित थी, वह बैठक भी अब नहीं होगी।
जी
तो ऐसे में congress में शोक का लहर है, दुख की खबर है, क्योंकि प्रदेश की राजनीति के लिहाज से भी अगर हम बात करें तो ये दुखद खबर है, क्योंकि इससे पहले भी इस प्रदेश ने अब तक अपने तीन विधायक खो दिए हैं। अगर हम बात करें, किरण माहेश्वरी का निधन हुआ था, कैलाश द्विवेदी का निधन हुआ था, इसके अलावा मंत्री मास्टर भंवरलाल है, उनका निधन हुआ था, जिनके जिनके क्षेत्र में उपचुनाव होने की बात चल रही थी, लेकिन अब अचानक गजेंद्र सिंह शक्तावत है, उनका भी निधन हो गया। यानी कि चार विधायक है वो प्रदेश ने खो दिए हैं।
जी।
तो ये एक दुखद खबर है। और अगर हम बात करें इससे पहले भी दो हज़ार आठ में भी गजेंद्र सिंह शक्तावत है वो विधायक रह चुके हैं और उसके बाद अभी उन्होंने जो अभी जो चुनाव वल्लभनगर से जीता था उसमें भी जो है उन्होंने काफी अच्छा प्रदर्शन करके जो है वो चुनाव जीता था। और बड़ी चीज यह है कि जो सियासी संकट के समय अगर हम बात करें, इतिहास की बात करें, सियासी संकट था तब ये सचिन पायलट के खेमे में थे, उनके साथ थे और लगातार है वो अपने क्षेत्र के मुद्दे भी उन्होंने उठाए हैं, लगातार क्षेत्र के मुद्दों को भी विधानसभा में रखा है।
हम्म
लेकिन अब ये दुख की खबर है खासकर मेवाड़ के लिए कि उनका एक जनप्रतिनिधि जो कि लगातार विधानसभा में उनकी बात उठाता था वो अब नहीं रहा। और खासकर वल्लभनगर के लिए भी ये एक बड़ी दुख की खबर है कि उनके विधायक जो है अब नहीं रहे। मुख्यमंत्री ashok gehlot ने जो है उन्होंने भी उनके परिजनों से बात की है और लगातार पिछले अगर हम पंद्रह दिन की बात करें तो जब से उनके बीमार होने की जो सूचना है वो आई थी तो उसके बाद ही देखा था कि लगातार डॉक्टर शिव सरीन थे जो कि उनका इलाज कर रहे थे, उनके भी संपर्क में थे।
जी जी बिल्कुल। नरेश, आप हमारे साथ बने रहिए। प्रताप सिंह खाचरियावास हमारे साथ जुड़ गए हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका first india news पर। लेकिन आज सुबह की ये दुखद खबर जब गजेंद्र सिंह शक्तावत नहीं रहे हैं, कैसे आप उनको याद करते हैं?
मैं तो खुद बिल्कुल सही कह रहा हूँ, सन्न रह गया। मैं first india खोल के बैठा था और अचानक की खबर, मैं दिल्ली आया हुआ हूँ परिवहन विकास परिषद की मीटिंग में, राजस्थान हाउस में मैं first india देख रहा था, देखते ही मेरा खुद का मैं शॉक हो गया क्योंकि ये खबर हिला देने वाली है।
हम्म जी
क्योंकि गजेंद्र सिंह शक्तावत की उम्र कोई ज्यादा नहीं थी, वो बीमार जरूर चल रहे थे, थोड़े दिन पहले मेरी मुलाकात भी हुई थी, लेकिन वो ये बड़ा दुख की बात है कि गजेंद्र सिंह शक्तावत हमारे बीच में नहीं रहे और काफी दिनों से बीमार चल रहे थे। पहले जब वो मैं उदयपुर गया था प्रभारी बनने के बाद, तब मेरी उनसे बात हुई थी, उनके खुद के उन्होंने कहा था कि मैसेज के कोरोना हो रहा है और उसके बाद अब उनकी डेथ हो गई, ये आश्चर्य की बात है और ये बड़ा दुख है। मतलब ये खबर समझ में नहीं आ रही, ना किसी के समझ में आ रही है, ना मानने को तैयार है।
हम्म
और ये भगवान ने पता नहीं क्या विधि का विधान है, क्योंकि एक साथ उनकी डेथ हो जाना ये बहुत बड़ा दुखद है और इसके लिए क्या शब्द नहीं है मेरे पास।
जी
और बहुत भले आदमी, अच्छे आदमी, विनम्र आदमी, सबसे व्यवहार रखना, और मैं तो उनको बहुत बरसों से जानता हूँ, मैं पढ़ता हूँ जब से उनको जानता हूँ, तो मैं बहुत बरसों से मेरी उनकी मुलाकात थी और अब उनकी डेथ हो गई, बड़ा दुख है।
जी जी
मैं उनको बहुत बहुत श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ, परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना करता हूँ उनके परिवार को दुख सहन करने की शक्ति दे।
जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए।